आज हम जूरिस्पूदेंस के टॉपिक शोशल इंजिडिरिंग थ्योरी आफ रॉसकोपाउंड पर अपना डिस्कुशन करें तो जो पहले मैं आपको ये थ्योरी स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा रॉसकोपाउंड के बारे में बताते हूं यह आपको एक इंट्रोडेक् में लिखना भी चाहिए क्योंकि यह बहुत ही आउट्स्टेंडिंग जूरिस्टी एक्चुली इनका जनम 1870 में न्यू जर्सी में हुआ था वही पे दो साल के शॉर्ट पेरिट के रिए यह सुप्रीम कोट के जज भी रहे उसके बाद यह लॉफ इसकोल के देन बन गए औ जो Harvard University है जो इतनी famous university है उसमें इन्होंने जूरिस्पुडिंस की प्रोफेसर की तरह वर्द किया इन्होंने जो था American sociological jurisprudence को बिलकुल systematic form में develop किया था इसी लिए इनको American sociological jurisprudence के फादर की तरह भी जानते उन्होंने बहुत सारे किताबे लिखी जैसे कि Social Control to Law, The Task of Law ऐसी उन्होंने काफ़े सारी books लिखी ये उनका एक brief introduction था अब हम देखेंगे कि उन्होंने जो अपनी Social Engineering Theory दी है वो क्या है आपको introduction के बाद पूरा बताना पड़ेगा कि Social Engineering Theory क्या होती है उन्होंने का जो law है वो सिर्फ किसी principle या rules का collection नहीं है अगर हमने कुछ principle बना लिए या कुछ set of rules बना लिए तो हम उन्हीं चीज़ों को law नहीं बोलते है बलकि law का काम है कि जो society है, society की जो interest है वो उन्होंने जो है harmony पैदा करे, उन्होंने balance लेके आए ताकि लोगों में conflict कम से कम हो उन्होंने बोला, जो law maker है, वो एक social engineer की तरह होते है जो काम engineer का होता है, वही बिलकुल law maker का होता है तो देखिए, engineer का का क्या होता है, engineer का का काम होता है कि कि किसी product को develop करना अगर उसमें कोई fault आता है, तो उसको सुधारना या customer की need के इसाब से अपने product को और value added बनाना आप देखिए, कि पहले जो थे mobile phone जो थे, उसमें सिर्फ keyboard होता था, जिससे आप अपने सिर्फ number dial कर सकते थे लेकिन customer की need के इसाब से क्या हुआ, फिर उस keyboard को Android phone आए, अब आपकी smart phone आने लगे तो अब आपका camera की facility होती है, आप जहां चाहे जो है, camera से photo कीज सकते हैं, आप email बेज सकते हैं, आप online transaction कर सकते हैं, तो इतने सारे feature अब आपकी smart phone में आने लगे तो ये क्या हुआ, customer की need के इसाब से, जो engineer थे, उन्होंने अपने product को और जादे improve उसी तरह से, जो lawmaker होता है, वो society की need के इसाब से, क्योंकि आपको पता है, society कभी भी static नहीं होती है, वो dynamic होती है, जैसे जैसे time का progression होता है, उसी इसाब से society में भी change आते हैं, society की need change होने लगती है, तो law उसी इसाब से, अपने existing law को जो है, ठीक करते हैं, और new law लेकर आते है ताकि वो society के interest को पूरा करते हैं, देखे, जब capitalist society थी, तो उन्होंने क्या किया, अपने profit के margin के लिए labor को exploit करना शुरू कर दिया, उन्हें पता था labor को काम की जड़त है, तो सुभे शाम उनसे काम लेते थे, उन्हें wages भी कम देते थे, उन्हें profit में भी कोई हिस्सा नहीं द आया, आपका जो है bonus act आया, की बताया गया कि जिस profit को आप अपनी labor की वज़े से काम करते हैं, तो उस profit में कुछ share as a bonus labor का भी होना चाहिए, और labor की एक minimum wages तो होनी ही चाहिए, कि उससे कम आप नहीं देंगे, अगर labor दिन रात काम करता है, तो उसको over time भी मिलना चाहिए, तो ये था law का वर्थ, की law की वज़े से इतने सारे कानून बढ़े, तो this is called social engineering theory of found, अब आपको clear हो गया हो गए engineer की example से, कि जैसे engineer अपने product को ठीक करता है, customer की need के साब से, उसे साब से lawmaker भी social engineer होते हैं, वो society की need के साब से अपने law को ठीक करते हैं, अब रॉसको पाउंड ने, जो है, society में कहा कि तीन तरे की interest होते हैं, एक private, एक social और थीसरा था public interest, प्राइवेट में उन्होंने का personality से related भी हो सकते हैं, आपके domestic relation से भी related हो सकते हैं, आपके substance से भी related हो सकते हैं, पस्नेल्टी में उन्होंने बताया कि आपको इज़्यत से जीने का दिकार है, इज़्यत से मरने का दिकार है, कोई भी आपको जो है, अनापशनाफ नहीं कर सकता, आपकी public insult नहीं कर सकता, आप इसलिए देखिए, हमारे constitution में भी right to death दिया गया है, right to life दिया गया है, इसलिए right to death में आता है कि अगर कोई बंदा मर जाता है, और कोई भी उसकी body को claim नहीं कर रहा है, तो पुलिस वाले उसकी धर्म के उनसार उसका दासंसकार करा देगा, आप पे कोई भी public insult नहीं कर सकता, तो इसलिए आप defamation का case किसी पे भी डाल सकते हैं, उसी तरह से domestic relation में, spouse में अच्छा relation होना चाहिए, interest of substance में क्या होता है, कि आपकी अपनी property होती है, आप उसे enjoy कर सकते हो, आप कोई भी business अपना शुरू कर सकते हो, आप कहीं भी जो है घूफे सकते हो, तो इस तरीके से ये सब जो है private interest कहलाते हो, फिर social interest क्या होता है, वो interest होते है, जो society के member के लिए combined form में किये जाते है, एक तो individual interest होते है, जो सिर्फ हमारे से relate करता है, एक होता है, जो society के सारे member से relate करता है, तो उसे बोते हम social interest, जैसे कि society में law and order होना चाहिए, उसमें peaceful atmosphere रहना चाहिए, और वहां के member की general health का हमें ध्यान रखना चाहिए, तो इस तरह से बहुत सारे interest होते हैं, जो society के member को फूरी तरह से impact करते हैं, तो वो कहलाते है social interest, अब last public interest क्या कहता है, कि जो आप प्राइबेट और social interest है, अगर कोई इंटरस्ट को violate करता है, तो public यह state होती है, जो उनके गाजियन की तरह काम करती है, तो अगर कोई भी violate करता है, तो उन्हें punish भी करती है, और इस तरह से हम बोलते हैं, यह होते हैं आपके public interest, तो pond ने तीन टाइप की interest बता है, private, social and public, उन् और इन तीनों interest में harmonization होना चाहिए, ताकि हमारे conflict जो है, minimum से minimum, उन्होंने का अगर हम harmonize नहीं करेंगे, तो हमारे जो है, बहुत जादे जो है, फिर conflict आने लगेंगे, तो वो कहते थे कि इन में जो है, कोई भी conflict नहीं आना चाहिए, हर एक के साथ जो है, win-win situation होनी चाहिए, उन्होंने का, कि देखिए, आपका private interest है, कि आप कहीं पर भी घुरू से सकते हैं, अराम से जा सकते हैं, लेकिन social interest क्या कहता है, कि हमारा law and order भी होना चाहिए, तो अगर private interest जो है, हम किसी के भी घर में गुल जाते हैं, किसी की भी कोई चीज हमें अच्छी लगते हैं, तो हम तो लगता है, हमारा private interest है, हमें कहीं भी आने जाने की सुविधा होनी चाहिए, लेकिन अगर आप किसी के भी घर में गुल जाओगे, तो एक तरिके से society का law and order break होता है, तो यहां पे दोनों interest में conflict आ गए, क्योंकि एक जो private interest है, वो आपका win कर रहा है, और social interest lose कर रहा है, तो इस तरिके से हमारे को balance करना है, तो फिर उन्होंने इसके लिए कुछ postulate बताए, देखे, during postulate क्या होते है, यह एक तरिके की guidelines है, यह आप इन्हें assumption कह दीजिए, यह आप इन्हें ideal standard कह दीजिए, जो की society में follow होनी चाहिए, तभी यह law जो है, जो आपकी interest होते है, उसमें balance provide क तो जूरेल पॉस्टूनेट क्या कहला है, कि वो ideal norms, वो ideal guidelines, जो की एक civilized society को follow करनी चाहिए, देखे, पहला जूरेल पॉस्टूनेट क्या कहता है, कि हम यह assume करके चलते हैं, कि कोई भी intentionally हमारे पर aggression नहीं करेगा, intentional aggression का क्या मतलब है, कि अगर हम सड़क पे जा रहा है, तो कोई भी हमें बिना मतलब partner शुदू नहीं कर देगा, या हमारी चीछ को छोडी नहीं कर लेगा, तो हम यह assume करके चलते हैं, नहीं तो फिर कोई भी हमारा जो है, जो interest है, वो कभी भी balance नहीं हो सकता, second jurial postulate में उन्होंने बताया, कि civilized society में हम यह मान के चलते हैं, कि जो भी चीज हमने अपनी labor से बनाई है, या हमने purchase करी है, उसको हम जो हैं, अपने purpose के लिए use कर सकते हैं, for example, हमने कोई मकान बनाया, तो हम उस मकान को अपने हिसाब से use कर सकते हैं, यह नहीं कोई third party आए, कभी भी हमारे घर में गुश जाए, तो वो बिलकुल गलत होगा, तो हमें यह guidelines मानने ही चाहिए, कि हमने जो भी चीज बनाई है, या जो चीज purchase करी है, उसे हम अपने freedom के हिसाब से use कर सकते हैं, next, general postulate, third में उन्होंने बताया, कि हम civilized society में यह मान के चलते हैं, कि अगर हम किसी भी society के member के साथ कोई भी dealing करते हैं, तो वो good faith में करते हैं, तो हम मान के चलते हैं, कि दूसरा बंदा हमें अच्छी कार प्रोवाइट कर रहा है, हमें जो है, ऐसा घर प्रोवाइट कर रहा है, जिसमें कोई भी dispute नहीं हो, तो हम good faith में यह सब चीजे जो है, assume करके चलते हैं, अब jurist postulate fourth बताता है, कि अगर हमारा जो course of conduct है, हम किसी के स कोई भी काम करते हैं, तो उसमें हम due care से ही work करेंगे, देखिए, अगर हम कुछ right चाहते हैं, तो हमारी duty भी होती है, कि जैसे हम अपना right चाहते हैं, तो वैसे ही हम due care से भी कालिये करेंगे, for example, अगर factory का मालिक यह चाहता है, कि मेरा production अच्छे से अच्छाओ, और बहुत quality प्रोड्यूस करें, तो उसको भी ध्यान रखना पड़ेगा, कि उनके लिए कोई हजार्डियस अगर activity में काम करें, तो उसको full protection दी जाए, ताकि वो उन हजार्डियस activity में काम करते हुए, लेवर अपने को safe कर सके, तो लोगों से deal करते हैं समय हमें due care को याद रखना, अब last, juror postulate, fifth बताता है, कि हम civilized society में ये मान के चलते हैं, कि दूसरे लोग जो चीजों को maintain करें, या वो कोई agency में work करें, तो वो harmless way में जो है work करें, तो ये थी civilized society के, मतलब एक तरीके से guideline, जो कि हम ये मान के चलते हैं, कि सब लोग इनको follow करेंगे ही करेंगे। अब उनकी जो है, उन्होंने अपनी social engineering की theory तो दे दी, अब उनकी इस theory को जो है criticize भी किया गया, वो criticize क्या थी, कि उन्होंने बताया, कि आपको मैंने पहले ही बताया था, उन्होंने का जो lawmaker होते हैं, वो बिलकुल engineer की तरह होते हैं, अब engineer तो factory में work करते हैं, और जो lawmaker होते हैं, वो social engineer होते हैं, तो वो society में work करते हैं, तो इनके critics ने का कि factory और एक society में बहुत जादे difference होता है, फैक्टरी की चार दिवारियों में रहते हैं, उसकी अपनी एक presumption होती है, महा एक punctuality होता है, वहापे कुछ norms चलते हैं, लेकिन society में इस तरह से हम उसको चार दिवारी म करी नहीं सकते, तो फिर हमारा ये engineering का concept भी बिलकुल baseless हो जाता है, next उन्होंने बताया कि Rossco Pound ने जो interest का classification किया है, वो तीन तरीके से कर दिया, कि private interest, social interest और public interest, लेकिन इन सारी ही चीजों को, हमें सभी तरह की interest को इन तीन चीजों में classify करना बहुत difficult होता है, उसमें overlapping होती र society का एक interest है कि pollution free society रहनी चलिए, नहीं तो ये सभी लोगों पे impact डालती है, अब आप देखिए कि Delhi को जो है, सबसे जादे polluted city माना जाता है, तो Delhi NCR को, तो अब लोगों के lungs में दिक्कत होने लगी, उन्हें breathing में problem होने लगी, पहले तो लोग बाग ध्यानी देते थे, पे problem आने लगी, तो अब उनका ये जो pollution से हमारी safety हो, ये उनका private interest भी भन गया, तो इसे लिए कि जो classification of interest है, वो change भी होता रहता है, और हमेने एक specify उसमें नहीं कर सकते कि ये social interest है या ये private interest है, तो pollution से मुक्ते माना एक तरह के से आपका individual interest भी हो सकता है, और ये आपका social interest भी हो सकता है, next था, उन्होंने कहां ये जो interest होते हैं, law का काम है कि वो इन सब को harmonize करें, जिसे की conflict कम से कम हो, उन्होंने कहां जो critics थे, ये बहुत ही difficult process है कि सभी diverse interest को हम harmonize करें, क्योंकि generally क्या होता है, कि आपकी society जो है, बहुत diverse तरह के हो, यहाँ different psychology के लोग रहते हैं, different पहनावा होता है, different तरह के आपके कपड़े पहनते हैं, different तरह के खाना खाते हैं, तो इतनी जादे diversity में, आप हर एक के interest को loss expert करें कि वो harmonize करतेगा, तो यह अपने आप में बहुत difficult काम है, फिर last इसकी criticism थी, कि रॉसको पाउंग ने, जो था, want और desire को बहुत जादे important दिय उन्होंने काया, जो भी interest होते हैं, वो आपकी want और desire पे base करते हैं, जैसे private interest पे का, कि हमारी desire होती है, कि हम अपने family life को अच्छे से जिए, तो domestic violence नहीं होनी चाहिए, या उन्होंने interest of substance में बताया कि हम अपनी property को अच्छे से enjoy कर सकें, इस तरह के right हमारे होनी चाहिए, तो उन्होंने का कि बहुत सी personal freedom के भी interest होते हैं, क्योंकि Roscoe Pound ने जो want and desire थी, उसको materialistic चीजों से जोड दिया, बहुत एक संसार से जोड दिया, उन्होंने का, इस बहुत संसार में तो हम अपनी want and desire को पूरा करना ही चाहते हैं, लेकिन बहुत सी intangible भी चीजे होती हैं, जैस लेकिन आप उसे कहें कि भई आप इस महल से निकल नहीं सकते, तो उसकी बहुत एक जो desire और want है, वो तो सब पूरी हुरी है, लेकिन हो कैद में हो गया है, तो आप पिंजरे में किसी को कैद में करेंगे, तो वो जो है महाँ पे अच्छी तरह से नहीं रह पाएगा, तो हम सुविजाय के सासर, रॉसको पाउंड नहीं जो personal freedom थी, इस वाले पार्ट को ignore कर दिया, तो इसके basis पे भी उनकी criticize की गए, तो ये थी रॉसको पाउंड की थियोरी, मैंने आपको बहुत ही easy way में बताईए, पहले आपको शुरू में रॉसको पाउंड का थोड़ा से introduction लिख इसके बाद उनकी जो है criticism बताने, तो ये थी आपकी रॉसको पाउंड थियोरी, I do hope कि आपको मेरा lecture अच्छा लगा होगा, अजर आपको मेरा lecture अच्छा लगा, तो मेरे चैनल को subscribe जरूर करिये, और अपने friends को share जरूर करिये, क्योंकि ये जूरिस्पुदेंस का बहुत important topic ह और नॉर्मली जूरिस्पुदेंस बच्चों के तिरके 4 feet उपसे गुज़ा जाती है, so that's all for today lecture, thank you very much.